Good morning students, how are you? I hope you are fine and well at home. आज हम आपको कंप्यूटर के पार्स के बारे में जानचावी देंगे. सबसे पहले है monitor, second है printer, third है keyboard, fourth है mouse, fifth CPU, sixth speakers, these are speakers, seventh है UPS. तो ये जो हैं ये सारे हमारे essential parts हैं, जो कि हमारे computer को चलाने के लिए ज़रूरी हैं. सबसे पहले monitor, monitor हमें soft copy देता है और इस पर हम हमारा किया गया काम देख सकते हैं. Keyboard हमें data को type करने में मदद करता है, जो भी हम type करते हैं वो monitor में show होता है. Third है mouse, mouse से हम किसी भी चीज़ को point करते हैं और select करते हैं. Fourth है CPU, CPU में सारी processing होती है और उसके बाद हमें जो data है वो monitor में show होता है. Monitor में जो data show होता है उसे soft copy कहते हैं और soft copy की hard copy हम printer के द्वारा लेते हैं. Printer जो है हमें इन पेज़े जो pages हैं इनके थुरू hard copy यानि कि printed copy देता है. इसके अलावा speakers जब हम को music लगाते हैं computer में तो ये speakers हमारे music को हम तक पहुंचाते हैं. इनी speakers के द्वारा हम music को सुन सकते हैं और इसके अलावा ये UPS जो है अगर हमारी बिचली कुछ time के लिए चली जाती है तो UPS के थुरू हम कुछ time के लिए अपने computer को on रख सकते हैं और अपना data save कर सकते हैं. Thank you.